सद्गुरू, मैंने आपके लगबग सभी वीडियो देखे हैं यूट्यूब चैनल पर मुझे लगता है कि मैं उन में से ज़ादातर चीजों से परिचित हूँ जिनके बारे में आप उन वीडियो में बताते हैं परिचित ठीक है तो क्या वाकई मुझे इनर इंजिनेरिंग कारेकरम में जाना चाहिए एक बार ऐसा हुआ शंकरन पिल्ले ईशा लाइफ के शंकरन पिल्ले इशा लाइफ के महमुद्रा रेस्टरॉंट में गए चैन्नाई में वहाँ एक बहुत बड़ा मेन्यू है जिसमें 5-6 पेज हैं उन्होंने पूरा मेन्यू ध्यान से पढ़ा फिर पूछा मैंने पूरा मेन्यू पढ़ लिया है क्या आप मुझे कुछ खाने की जुरूत है आप जानते हैं कि मेन्यू पढ़ने, खाने और भोजन हजम करने स्वाद का अनन्द लेने, उसे बचाने और पोशित होने में फर्क है यूट्यूब विडियो रिजहाने के लिए हैं बस आपको थोड़ी गुद्गुदी करने के लिए क्योंकि दुनिया जीवन के प्रती इतनी समवेधन शील नहीं है कि वो स्वभाविक रूप से कोई गहरी चीज खोजने की जरूरत समझ सके आज मैं देख रहा हूँ भोजन के एप कहते हैं 2019 इस साल की शुरुवात पूरे महीने खाना न पका कर करें बस और कीजे एक महीना हम आपको डिसकाउंट देंगे हर दिन आपको जो चाहिए हम सप्लाइ करेंगे आपको एक महीना खाना बनाने की जरूरत नहीं है तो हम इस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं मेरा मतलब पूरी दुनिया की संस्क्रिती इसी दिशा में आगे बढ़ रही है तो उनके चुनने के लिए मेन्यू बहुत ही लंबा होना चाहिए अलग-अलग तरह के लोग हैं वो किस तरह के लोग हैं? कोई कॉफी का शौकीन है कोई चाय का शौकीन है और कोई बस सुकू कॉफी का इस तरह से कोई ऐसा है, कोई वैसा मेरा मतलब है लोगों ने अलग-अलग चीज़ें अपना ली है तो हम कॉफी के बारे में, चाय के बारे में, सिरदर्द के बारे में, दिव्यता के बारे में, अध्यात्मेक प्रक्रियाओं के बारे में, मृत्यू के बारे में और जीवन के बारे में भी लिख रहे हैं क्यूंकि आज एक बहुत लंबे मेन्यू की जरूरत होती है सभी का ध्यान आकरशित करने के लिए तो आप मेन्यू पढ़कर ये सोचें कि आपको पोशन मिल गया तो ये दुख की बात है Inner Engineering एक चरण दर चरण प्रक्रिया है इसे आपके जीवन में लाने के लिए इसे आपके दिमाग तक पहुँचाने के लिए YouTube विडियो ठीक है पर इसे अपने जीवन का हिस्सा बनाने के लिए आपको एक शक्तिशाली अभ्यास की जरूरत है आपको एक गहरे सिस्टम की जरूरत है ताकि आपके जीवन की प्रक्रिया का एक हिस्सा बन जाए ना कि सिर्फ आपके विचार प्रक्रिया था